जय हिंद एवरीवन, अगर आप agniveer paper का तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में टोटल 35 प्रश्न लिए गए हैं। 15 प्रश्न सामान्य ज्ञान के रहने वाले हैं और 15 प्रश्न सामान्य विज्ञान के रहने वाले हैं और 5 प्रश्न रीजनिंग के रहने वाले हैं। पूरा प्रश्न समाप्त होने के बाद लास्ट में ईमानदारी पूर्वक से कमेंट करके बताना कि इन 35 प्रश्नों में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है। आपका सबसे पहला प्रश्न है कि विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर, 2 दिसंबर, 2 मई और 7 अप्रैल। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर 2 दिसंबर हो जाएगा, ठीक है ना। 2 दिसंबर को विश्व कंप्यूटर दिवस मनाया जाता है। विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वाधिक यहाँ पर बाघो रहेगा, ठीक है ना। टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है तो इसको आप लोग बाघो लिख लेना। सर्वाधिक बाघों की संख्या किस राज्य में है? गुजरात, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और झारखंड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे ज्यादा बाघों की संख्या किस राज्य में है? इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। Madhya Pradesh is right answer. सर्वाधिक बाघों की संख्या किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा बाघों की संख्या है। मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश का राजधानी भोपाल है, ठीक है ना। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव जी बने हैं। ये मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मोंडेरा का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? मोंडेरा का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश, बिहार, गुजरात और राजस्थान है। इसका राइट आंसर क्या होगा? मोंडेरा का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। मोंडेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है, ठीक है ना। Gujarat is right answer. Modhera का सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मोंडेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संविधान में कुल कितने अनुसूचियां हैं? भारतीय संविधान में कुल कितने अनुसूचियां हैं? तीन, तीन सौ छियानवे, बारह और बाईस है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय संविधान में कुल कितने अनुसूचियां हैं? इसका राइट आंसर बारह हो जाएगा, ठीक है ना। बारह is right answer. भारतीय संविधान में कुल कितने अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, चाणक्य और अशोक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, ठीक है ना।
मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। आप लोग ध्यान से मेरे बातों को सुनते हुए चलना, ठीक है ना। और आप लोगों को जो प्रश्न नहीं आएगा उसको अपने कॉपी में लिखते हुए चलना है। वैसे ये आप लोगों को पूरा का पूरा पीडीएफ मेरे एप्लीकेशन में मिल जाएगा। जैसे ही ये क्लास समाप्त होगा ना तो आंसर सहित मेरा जो Nilesh Defence Carrier एप्लीकेशन है, जितने लोग उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हैं तो पीडीएफ क्लास नोट वाला जो ऑप्शन है उसमें ये पूरा का पूरा आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है ना। और जितना लोग मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हो तो आप लोग उसमें से पढ़ाई करते रहो। साथ ही मेरा व्हाट्सअप नंबर मांग रहा है तो मेरे एप्लीकेशन में ही मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। देखो जितने लोग निन्यानवे रुपया परचेज करके बाई कोर्स वाला ले रहे हो या उनचास रुपया परचेज करके टेस्ट सीरीज ले रहे हो, अगर आप लोगों को कुछ दिक्कत हो रहा है, जैसे परचेज करने के बाद वो पीडीएफ नहीं ओपन हो रहा है, तो आप लोग को एप्लीकेशन में नीचे जो हेल्प वाला ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पर जाना है और जो भी दिक्कत हो रहा है उसको लिख कर सबमिट कर देना है। जैसे ही अपने प्रॉब्लम को लिख कर सबमिट करोगे ना तो वो मैसेज डायरेक्ट हमारे व्हाट्सअप में आ जाएगा। उसके बाद से जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपके मैसेज को देखूंगा और आपका जो भी प्रॉब्लम रहेगा ना उसको मैं सॉल्व कर दूंगा, ठीक है ना। काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोगों को जैसे यहाँ से एप्लीकेशन से ही मेरा नंबर मिल जाएगा, जिस तरह से मैं बताया हूँ उस तरह से आप लोगों को करना है, ठीक है ना। आप थोड़ा सा मेहनत करके एक अच्छा सा नोटबुक बना लेते हो ना तो आपका तैयारी तो अच्छा हो ही जाएगा। आपका पेपर निकलने के बाद जैसे कोई भी तैयारी करना चाहेगा और आपके नोटबुक से तैयारी करेगा ना तो उसका भी तैयारी बहुत अच्छे से होगा। और जब आप एक बार अच्छे से नोटबुक बना लोगे ना तो आने वाले समय में मतलब हमेशा हमेशा के लिए आपका नोटबुक आपके पास ही रहेगा। तो वैसे आप लोग करोगे तो सही रहेगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एग्रीकल्चर साठ का संबंध किस खेल से है? हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट और वॉलीबॉल है। तो एग्रीकल्चर साठ का संबंध किस खेल से है आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर फुटबॉल हो जाएगा। एग्रीकल्चर साठ का संबंध फुटबॉल से है, ठीक ना। एग्रीकल्चर साठ का संबंध फुटबॉल से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि झारखंड की राजधानी कहाँ है? तो झारखंड की राजधानी कहाँ पर है? भोपाल, रायपुर, भुवनेश्वर और रांची। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? झारखंड की राजधानी कहाँ पर है? तो झारखंड की राजधानी रांची है, ठीक है ना। झारखंड की राजधानी कहाँ पर है? झारखंड की राजधानी रांची है। और मध्य प्रदेश का राजधानी कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश का राजधानी भोपाल है, ठीक है ना। मध्य प्रदेश का राजधानी भोपाल है। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ पर है? तो छत्तीसगढ़ का राजधानी रायपुर है। छत्तीसगढ़ का राजधानी कहाँ पर है? रायपुर है। और उड़ीसा का राजधानी कहाँ पर है? तो उड़ीसा का राजधानी भुवनेश्वर है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष, पच्चीस वर्ष और अट्ठारह वर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति बनने के लिए और उपराष्ट्रपति बनने के लिए और न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है ना। पैंतीस वर्ष इज राइट आंसर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल और राष्ट्रपति। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका राइट आंसर राष्ट्रपति हो जाएगा, ठीक ना। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृषि, व्यापार, कपड़े बुनना और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर कृषि हो जाएगा। कृषि इज राइट आंसर. सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कृषि था, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, बाबर और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त फर्स्ट थे, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन कब हुआ? तो राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन कब हुआ? 1932, 1919, 1930 और 1940 है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन कब हुआ? इसका राइट आंसर 1930 हो जाएगा। राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन कब हुआ? तो 1930 में, ठीक है ना। 1930 इज राइट आंसर. नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार है किस खेल में प्रदान किया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार किस खेल में प्रदान किया जाता है? साहित्य के, फिल्म के, खेल के और संगीत के। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्ञानपीठ पुरस्कार किस खेल में प्रदान किया जाता है? इसका राइट आंसर साहित्य के हो जाएगा, ठीक है ना। साहित्य के इज राइट आंसर. ज्ञानपीठ पुरस्कार किस खेल में प्रदान किया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के खेल में प्रदान किया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ पर है? बर्न, कैनबरा, स्वीडन और नीचे आपका दिया है, नीचे दिया है कतर है। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ पर है? कैनबरा है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बुध, वरुण, शुक्र और बृहस्पति। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर बृहस्पति हो जाएगा, ठीक है ना।
ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति होता है। अभी आप लोग के सामान्य ज्ञान के पंद्रह प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। अब सामान्य विज्ञान के तरफ चलते हैं। सामान्य विज्ञान का पहला प्रश्न है कि भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? तो प्रोटीन इज राइट आंसर, ठीक है ना। भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? तो प्रोटीन शरीर निर्माण करता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तुरंत ऊर्जा देने वाली शर्करा है। तुरंत ऊर्जा देने वाली कौन सी शर्करा है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज और गैलेक्टोज है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तुरंत ऊर्जा देने वाली कौन सी शर्करा है? इसका राइट आंसर ग्लूकोज हो जाएगा, ठीक है ना। Glucose is right answer, glucose इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि दूध व अंडे में कौन सी विटामिन नहीं पाया जाता है? नहीं पाया जाता है। देखो यही कला कर जाता है पेपर में, यहाँ पर नहीं लिखा गया है, ठीक है ना। और जब हम लोग पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिक में मतलब ऐसे लगेगा कि दूध व अंडे में कौन सा विटामिन पाया जाता है। तो छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना है, ठीक है ना। दूध व अंडे में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? विटामिन ए, विटामिन सी और नीचे दिया है विटामिन डी, विटामिन के। तो इसका राइट आंसर तो साफ साफ दिख रहा है, दूध व अंडे में विटामिन सी नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। दूध व अंडे में विटामिन सी नहीं पाया जाता है, खट्टे चीज़ों में विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सी विटामिन वसा व जल दोनों में नहीं घुलती है? कौन सी विटामिन वसा व जल दोनों में नहीं घुलती है? देखो कुछ ऐसी विटामिन होती है जो वसा में घुलती है और विटामिन बी और सी, देखो मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कौन कौन सा विटामिन, विटामिन बी और विटामिन सी, ये दोनों के दोनों विटामिन जल में घुलती हैं, ठीक है ना। और vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए जिसे कीड़ा भी बोलते हैं, ठीक है ना। मतलब ये पूरा का पूरा विटामिन वसा में घुलता है और विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलता है। तो याद रखना, ठीक है ना, कौन सा विटामिन जल में घुलता है? तो विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलता है। और कौन सा विटामिन वसा में घुलता है? तो विटामिन के, ई, डी, ए, जिसको कीड़ा भी पढ़ लो याद करने के लिए, तो विटामिन के, ई, डी, ए वसा में घुलता है, ठीक है ना। यहाँ पर बोला गया कि कौन सी विटामिन वसा व जल दोनों में नहीं घुलता है, तो ऐसा कौन सा विटामिन है कि जो वसा व जल दोनों में नहीं घुलता है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ये विटामिन बी सेवन है, ठीक है ना। विटामिन बी सेवन वसा व जल दोनों में नहीं घुलता है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं।
विटामिन बी ट्वेल्व के विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में भी आप लोग याद कर लेना, ठीक ना। इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है, तो इसके बारे में आप लोग याद कर लेना क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में भी बहुत पूछा जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कोशिका सिद्धांत का अपवाद है? जीवाणु, प्रोटोजोआ, वायरस और कवक। तो इसका राइट आंसर आप लोग दो। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्न में से कौन सा कोशिका सिद्धांत का अपवाद है? इसका राइट आंसर वायरस हो जाएगा। Virus is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? गाल्जी का राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया में और सेंट्रोसोम में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? इसका राइट आंसर राइबोसोम में हो जाएगा, ठीक है ना। Ribosome is right answer. कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो राइबोसोम में। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है। मलेरिया से प्रभावित होने वाला कौन सा अंग है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। हृदय, फेफड़े, गुर्दे और प्लीहा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मलेरिया से प्रभावित होने वाला कौन सा अंग है? तो प्लीहा इज राइट आंसर, ठीक है ना। मलेरिया से प्रभावित होने वाला कौन सा अंग है? तो प्लीहा है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तरंग के संरक्षण में किसका स्थानांतरण है? ऊर्जा, वेग, कण और द्रव्यमान है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तरंग के संरक्षण में किसका स्थानांतरण है? इसका राइट आंसर ऊर्जा हो जाएगा। ऊर्जा इज राइट आंसर. तरंग के संरक्षण में किसका स्थानांतरण है? तो ऊर्जा का, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? आवृत्ति, तरंग दैर्ध्य, अपवर्तनांक और आयाम है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? अपवर्तनांक पर, ठीक है ना। अपवर्तनांक इज राइट आंसर. प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? तो अपवर्तनांक पर। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि दाब बढ़ाने पर दाब बढ़ाने पर पर दाब बढ़ाने पर गलनांक, यहाँ पर टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है ना। दाब बढ़ाने पर गलनांक यहाँ पर आप लोग पर कर लेना, ठीक है ना। दाब बढ़ाने पर गलनांक क्या होता है? घटता है, बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर घटता है हो जाएगा, ठीक है ना। दाब बढ़ाने पर गलनांक घटता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तोप के गोले की गति है, तोप के गोले की गति है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तोप के गोले की गति है आपका इसका राइट आंसर टू डी हो जाएगा, ठीक है ना। Two D is right answer. ये प्रश्न पूछा गया था, मतलब 2023 में पूछा गया था, रिलेशन वालों में भी पूछा गया था। उसके बाद से आपका जो ओपन वाला पेपर हुआ था ना, उसमें भी ये पूछा गया था कि तोप के गोले की गति है, तो ये आप लोग को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर टू डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? डायनेमो, विद्युत मोटर, हीटर और जनरेटर है। इसका राइट आंसर विद्युत मोटर हो जाएगा। विद्युत मोटर इज राइट आंसर. विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? तो विद्युत motor is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि डायलिसिस का संबंध किससे है? वृक्क, हृदय, यकृत और नीचे आपका मस्तिष्क दिया है, तो इसका राइट आंसर वृक्क हो जाएगा। डायलिसिस का संबंध किससे है? तो डायलिसिस का संबंध वृक्क से है, ठीक है ना। डायलिसिस का संबंध किससे है? तो वृक्क से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गुर्दे की क्रियात्मक इकाई है। गुर्दे की क्रियात्मक इकाई है न्यूरॉन, नेफ्रॉन, सिस्टर्न और कूपिकाएं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर नेफ्रॉन हो जाएगा। नेफ्रॉन इज राइट आंसर. गुर्दे की क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु है। विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु कौन सी है? चांदी, सोना, यकृत और मस्तिष्क। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु कौन सी है? ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर चांदी हो जाएगा। विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु चांदी है, ठीक है ना। अभी आप लोग के सामान्य ज्ञान के पंद्रह प्रश्न समाप्त हो चुके हैं और सामान्य विज्ञान के पंद्रह प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। अब रीजनिंग के तरफ चलते हैं। तो रीजनिंग में आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना है। प्रश्न को आप लोग ध्यान से देखना। यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर ग्यारह है, यहाँ पर तेईस है, यहाँ पर इकतालीस और यहाँ पर पैंसठ है। तो यहाँ पर क्या किया गया है, मैं आप लोगों को बोला था ना, जैसे बढ़ते क्रम में दिखेगा तो समझ जाना कि अंतर किया गया है, मतलब जोड़ा गया है, ठीक है ना। तो बढ़ते क्रम में दिख रहा है, पहले पाँच है, फिर बढ़ गया है ग्यारह हो गया है, फिर ग्यारह से बढ़ के तेईस हो गया है, तेईस बढ़ के इकतालीस हो गया है, इकतालीस से बढ़ के पैंसठ हो गया है। तो क्या किया गया है, देखो पाँच है और ग्यारह है ना, तो पाँच और पाँच में कितना जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, पाँच में छः जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा। अब ग्यारह में कितना जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा, ग्यारह में बारह जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद से तेईस में कितना जोड़ेंगे तो इकतालीस हो जाएगा, तेईस में अट्ठारह जोड़ेंगे तो इकतालीस हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद से इकतालीस में कितना जोड़ेंगे तो पैंसठ हो जाएगा, इकतालीस में चौबीस जोड़ेंगे तो पैंसठ हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, छः जोड़ा गया है, फिर बारह जोड़ा गया है, फिर अट्ठारह, फिर चौबीस है, मतलब छः के छः, छः बारह, छः अठारह, छः चौके चौबीस है, और छः पचे कितना हो जाएगा, छः पचे तीस हो जाएगा, ठीक है ना।
छः पचे कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो जिस तरह से यहाँ तक जोड़ा गया है छः छः, उसी तरह से आगे भी छः जोड़ लिया है। तो ये तीस किस में जोड़ा जाएगा, ये तीस पैंसठ में जोड़ा जाएगा, ठीक है ना। तीस पैंसठ में जब जोड़ेंगे तो पैंसठ और तीस आपका पंचानवे हो जाएगा, ठीक है ना। पैंसठ और तीस कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा और छः तीन नौ, पंचानवे हो जाएगा। पंचानवे इज राइट आंसर, आपका पंचानवे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जो संबंध रोटी का गेहूं से है वही संबंध ईंट का किससे है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जो संबंध रोटी का गेहूं से है वही संबंध ईंट का किससे है, भवन से, आग से, मिट्टी से और पत्थर से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखो जो रोटी है वो किससे बनता है, गेहूं से बनता है। तो जो ईंट है वो किससे बनता है, मिट्टी से बनता है, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर मिट्टी हो जाएगा, मिट्टी इज राइट आंसर. नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि पौधा, बीज और कली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जिस तरह पौधा का संबंध बीज से है तो उसी तरह से कली का संबंध किससे है, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर टहनी हो जाएगा, कली का संबंध टहनी से है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है और इसमें आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना है। यहाँ पर लिखा गया है कि यदि किसी कोड में इतना को इतना लिखा जाता है तो इतना को क्या लिखा जाएगा। तो देख लेते हैं इसको, ठीक है ना। सबसे पहले जितना अक्षर भी ऊपर लिखा गया है तो पूरा लिख लेते हैं। डी लिखा गया है, ए लिखा गया है, फिर यू लिखा गया है, फिर जी लिखा गया है, फिर एच लिखा गया है, फिर टी लिखा गया है, फिर ई लिखा गया है और फिर आर लिखा गया है, ठीक है ना। क्या लिखा गया है, आर लिखा गया है। अब आगे क्या लिखा गया है, आगे भी आपका टी लिखा गया है, ई लिखा गया है, आर लिखा गया है, डी लिखा गया है, ए लिखा गया है, यू लिखा गया है, जी लिखा गया है और एच लिखा गया है, ठीक है ना। यहाँ पर एच लिखा गया है। इधर लिख लेते हैं, पूरा का पूरा इधर लिख लेते हैं, अच्छे से एक बार लिख लेते हैं और आप लोग भी अपने कॉपी में लिख लो, ठीक है ना। D A U G H T E और आर. अब नीचे इसके लिख लेते हैं ये वाला, ठीक है ना। आपका क्या हो गया, टी हो गया, ई हो गया और आर हो गया, उसके बाद से आपका डी हो गया, उसके बाद से ए हो गया, यू हो गया, जी हो गया, एच हो गया। अभी पूरा का पूरा लिख चुके हैं। अब यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, कैसे देखने को मिल रहा है, आप लोगों को देखना है, ठीक है ना। यहाँ पर डी है तो डी को क्या किया गया है, डी यहाँ पर देखने को मिल रहा है, उसके बाद से यहाँ पर ए है तो ए यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यू है तो यू यहाँ पर देखने को मिल रहा है, उसके बाद से जी है तो जी यहाँ पर देखने को मिल रहा है, एच है तो एच यहाँ पर देखने को मिल रहा है। देखो साफ साफ देखने को मिल रहा है, मतलब दिख जाता है। जैसे मैं देखा हूँ ना, मुझे साफ साफ दिखने लगा है कि यार जो अक्षर यहाँ पर है वही अक्षर यहाँ पर भी है, लेकिन इधर उधर कर दिया गया है। तो यहाँ पर पूरा का पूरा मतलब यहाँ से उठाकर और आप लोग देखिए मतलब यहाँ कर दिया है, ठीक है ना। और ये जो टी है, ये टी क्या किया गया है, यहाँ कर दिया गया है, फिर ये ई यहाँ कर दिया गया है, फिर ये आर यहाँ कर दिया गया है। तो सेम जिस तरह से ऊपर किया गया है उसी तरह से नीचे भी कर देना है, ठीक है ना। मतलब आप लोगों को तीन अक्षर, जैसे लास्ट का तीन अक्षर शुरुआत में कर देना है और ये वाला अक्षर आप लोगों को इधर कर देना है जिस तरह यहाँ पर किया गया है, तो ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी करके देख लेते हैं। यहाँ पर ये जो A P T I T U D E है, तो लास्ट का तीन अक्षर यहाँ पर आप लोगों को छोड़ देना है। अभी यहाँ पर पूरा आ, मतलब आ, मिटाना पड़ेगा, ठीक है ना। इसको मिटा देते हैं और इसको देख लेते हैं। आपका ए हो गया और पी हो गया, टी हो गया, आई हो गया, उसके बाद से फिर टी हो गया, फिर यू हो गया, फिर डी हो गया, फिर ई हो गया, ठीक है ना। तो क्या किया गया था उसमें, उसमें आपका किया गया था ये जो अक्षर है ना, ये आपका यहाँ आएगा, यू आपका यहाँ आ जाएगा, फिर डी भी आपका यहाँ पर आ जाएगा, फिर ई भी आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है ना। इतना तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा। उसके बाद से क्या किया गया है, तो उसके बाद से आपका ए को इधर कर दिया गया है, फिर पी को यहाँ पर, फिर टी को, फिर टी को यहाँ पर, ठीक है ना, फिर इस टी को यहाँ पर। तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। जिस तरह ऊपर किया गया है सेम उसी तरह से नीचे वाले में भी करते हैं, ठीक है ना। देखो सबसे पहले आपका ए लिखा गया है, ए लिख देते हैं, फिर पी लिखा गया है तो पी लिख देते हैं, फिर टी है तो टी लिख देते हैं, उसके बाद से आई है तो आई लिख देते हैं, फिर टी है तो टी लिख देते हैं, फिर यू है तो यू लिख देते हैं, फिर डी है तो डी लिख देते हैं, फिर ई है तो ई लिख देते हैं, ठीक है ना। अब क्या करना है, ये जो लास्ट वाला तीन अक्षर है इसको शुरुआत में ला लेते हैं, तो यू को यहाँ पर ला देंगे, ठीक है ना। उसके बाद से डी को भी यहाँ पर ला देंगे, उसके बाद से ई को भी यहाँ पर ला देंगे, ठीक है ना। यू डी ई तो आ गया, अब ए को यहाँ पर लाएंगे, पी को यहाँ पर लाएंगे और ये टी को यहाँ पर लाएंगे, आई को यहाँ पर लाएंगे, फिर टी को यहाँ पर लाएंगे। तो ला देते हैं, ए को यहाँ पर ला देते हैं, उसके बाद से पी को यहाँ पर ला देते हैं, उसके बाद से टी को यहाँ पर और आई को यहाँ पर, फिर टी को यहाँ पर। तो U D E U D E A P T P T I T, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा बी वाला, ठीक है ना। इसको आप लोग देख लेना, कभी कभी ऐसा भी रीजनिंग दे देता है कि मतलब जैसे अक्षर सब सेम सब वही रहता है, लेकिन इधर उधर करके मतलब दे देता है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है, E F six G H nine और आपका आई जे फिफ्टीन और उसके बाद से के एल ट्वेंटी फोर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगा लो, ठीक है ना। ई एफ दिया है, ई एफ दिया है, उसके बाद से जी एच दे दिया है, फिर आई जे, फिर के एल, मतलब लाइन से ही दे दिया है, E F G H I J K L, तो आगे एम एन आ जाएगा, ठीक है ना। आगे क्या आ जाएगा, एम एन आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर छः दिया है, फिर नौ दिया है, फिर पंद्रह दिया है, फिर चौबीस दिया है। तो छः और नौ के बीच का अंतर कितना है, तीन है, ठीक है ना। छः और नौ के बीच का अंतर कितना है, तीन है। उसके बाद से नौ में कितना जोड़ा गया है कि पंद्रह हो गया है, तो नौ नौ छः पंद्रह हो जाएगा, नौ छः कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। उसके बाद से पंद्रह में कितना जोड़ा गया है तो चौबीस हो गया है, तो पंद्रह पंद्रह में आपका नौ जोड़ा गया है तो चौबीस हो गया है, ठीक है ना। पंद्रह पाँच बीस और चार चौबीस, पंद्रह में नौ जोड़ा गया है तो चौबीस हो गया है। तो क्या किया जा रहा है, सबसे पहले तीन जोड़ा जा रहा है, फिर छः जोड़ा जा रहा है, फिर नौ जोड़ा जा रहा है। तो आगे भी तीन जोड़ देंगे, आगे बारह जोड़ देंगे, चौबीस में जब बारह जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस दो छब्बीस और दस छत्तीस है, तो छत्तीस हो जाएगा, ठीक है ना। एम एन छत्तीस इज राइट आंसर। अभी आप लोगों के पैंतीस प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। इन पैंतीस प्रश्नों में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है ईमानदारी पूर्वक से कमेंट करके बताना, ठीक है ना। तो चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।